भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अंतर्गत बहुत सारे नेताओं का जिक्र बार बार हो रहा है और हम इन नेताओं को बारी बारी से पढ़ते जा रहे हैं, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने दादा भाई नौरोजी उनके विषय में हम लोगों ने जाना। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उदारवादी नेता Surendranath Banerjee के विषय में। इनसे रिलेटेड भी काफी कुछ विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो आखिर तक जरूर देखिएगा। तो Surendranath Banerjee जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक थे और ये उदारवादी दल से आते थे। जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस वो दो धड़ों में बट गया था ना, एक उदारवाद और दूसरा उग्रवाद। तो जो Surendranath Banerjee थे ये उदारवादी नेता थे। तो ध्यान रखना है, आपसे कई बार ऐसा भी पूछा जाता है कि चार पांच नेताओं का नाम दे दिया जाएगा, आप बोलेगा कि कौन सा नेता उदारवादी है, कौन सा नेता उग्रवादी है। तो मैंने काफी बार बताया हुआ है कि Surendranath Banerjee, दादा भाई नौरोजी, उसके बाद राखाल अपने जो गोपाल कृष्ण गोखले, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, ये सब जो हैं उदारवादी नेता थे। व्योमेश चंद्र बनर्जी जिन्होंने पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, तो ये सब जो है उदारवादी नेता थे। बात करें Surendranath Banerjee की, तो इनका जो जन्म हुआ था बंगाल के एक प्रतिष्ठित ब्राह्मण परिवार में 1848 में इनका जन्म हुआ था। तो आपको जो है जन्म याद रखना है 1848 में बंगाल के प्रतिष्ठित बंगाली ब्राह्मण परिवार में इनका जन्म हुआ था। ये बंगाली थे और इनकी जो शिक्षा दीक्षा है वही हुई और पढ़ाई लिखाई में काफी ये तेज थे और बहुत जल्दी इन्होंने कम आयु में ही स्नातक की उपाधि प्राप्त कर ली, मतलब कि ये जो है ग्रेजुएट हो गए। और उसके बाद फिर इन्होंने आईसीएस की परीक्षा की तैयारी की और अठारह सौ अड़सठ में अठारह सौ अड़सठ में मात्र 20 वर्ष की आयु में इन्होंने जो है आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली। आईसीएस क्या होता है? आईसीएस इंडियन सिविल सर्विस, भारतीय लोक सेवा का जो परीक्षा होता था उस जमाने में, जिसके माध्यम से ब्रिटिश सरकार में बड़े-बड़े पदों पर नियुक्ति होती थी, तो वो वाली परीक्षा जो है उस समय आईसीएस के नाम से जानी जाती थी। अभी क्या होता है, यूपीएससी होता है ना, यूपीएससी जिसके माध्यम से कलेक्टर, पुलिस विभाग के बड़े अधिकारी उनकी नियुक्ति होती है। तो पहले आईसीएस होता था। तो Surendranath Banerjee इन्होंने जो है अठारह सौ अड़सठ में आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली। उस जमाने में ना आईसीएस की परीक्षा देने के लिए एक निर्धारित आयु होती थी, कितना वर्ष होता था, 21 वर्ष। तो ये जो है 21 वर्ष होने के पहले ही इन्होंने इसको उत्तीर्ण कर लिया। अच्छा, आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले जो पहले भारतीय थे वो थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, कंफ्यूज हो सकते हैं। सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये भी बंगाल से ही थे, सत्येंद्र नाथ टैगोर। ये जो है ना रविंद्रनाथ टैगोर जी के बड़े भाई थे सत्येंद्रनाथ टैगोर। इन्होंने अठारह सौ सड़सठ में इन्होंने अठारह सौ सड़सठ में आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की थी और उसके बाद फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो सबसे पहले भारतीय जिन्होंने आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की कौन थे भैया? सत्येंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जी के बड़े भाई साहब अठारह सौ सड़सठ में। उसके ठीक एक वर्ष बाद सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इस परीक्षा को उत्तीर्ण किया। तो ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है। अब देखिएगा, ये आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए और उस जमाने में ना आईसीएस की परीक्षा एक भारतीय द्वारा उत्तीर्ण किया जाना मतलब बहुत बड़ी बात समझी जाती थी। आ, ये जो परीक्षा है ये लंदन में होता था, इंग्लैंड में होता था, भारत में नहीं होता था। सोचिएगा, 20 वर्ष के जो बच्चे हैं, बच्चे ही होंगे 20 वर्ष के, तो वो जो हैं दूसरे देश में जाकर के उस टाइम पे जो यात्रा करना वो भी बड़ा कठिन होता था। समुद्री यात्रा, समुद्र के रास्ते से जाना होता था, काफी दिन लगते थे और वहां जाकर के रहना और उसके ऊपर पढ़ाई करके इस टाइप की परीक्षाओं को उत्तीर्ण करना, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी, भारतीयों के लिए बड़ा ही गर्व वाली बात थी। तो सबसे पहले सत्येंद्रनाथ टैगोर, फिर उसके बाद अठारह सौ अड़सठ में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने भी इस परीक्षा को उत्तीर्ण कर लिया। इसके बाद इनकी नियुक्ति सिलहट, बंगाल में एक स्थान है सिलहट, सिलहट ये कहां पर है? बंगाल में। सिलहट है बंगाल में, और यहां पर इनको जो है 1877 की स्थिति में सहायक दंडाधिकारी के रूप में नियुक्त किया जाता है। सहायक दंडाधिकारी, सहायक दंडाधिकारी मतलब एक जज के रूप में इनकी नियुक्ति होती है। सहायक दंडाधिकारी नहीं, जज नहीं, शायद ये पुलिस था, शायद किस आ, हाँ पुलिस विभाग का ही अधिकारी था शायद ये। तो अठारह सौ अठारह सौ सतहत्तर की स्थिति में ये सिलहट में सहायक दंडाधिकारी के पद पर नियुक्त हुए। लेकिन यहां पर देखिएगा कि जो अंग्रेज थे वो भला ये कैसे चाहेंगे कि भारतीय लोग, जिनको वो क्या बोलते थे, काला कुत्ता बोल के बुलाते थे, एकदम कुछ कर नहीं पाओगे तुम लोग, जो है कुछ करने लायक नहीं हो, ऐसा वो लोग समझते थे। और जब किसी भारतीय ने आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की तो उनको जो है ना वो काफी जलने लगे थे अंग्रेज, और वो जो है किसी ना किसी बहाने से इनको आईसीएस की परीक्षा से दूर रखने की कोशिश करते थे। और कोई आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण कर लेता था, कोई पद पा लेता था, तो उसको जो है परेशान किया जाता था, काम करने से जो है बाधाएं उत्पन्न की जाती थी और छोटी-छोटी गलतियों पर उनको बर्खास्त कर दिया जाता था। तो यहां पर सुरेंद्रनाथ बनर्जी के साथ यही होता है। क्या हुआ, एक छोटी सी गलती के लिए, मतलब मामूली सी गलती थी, वो चीजें चलती है, मामूली सी गलती के लिए इनको जो है बर्खास्त कर दिया गया, इनको जो है निकाल दिया गया, जो पद इनको मिला था उससे इनको बर्खास्त कर दिया गया। ध्यान रखेंगे, इनको बर्खास्त किया गया था मामूली सी गलती के लिए, क्योंकि अंग्रेजों की यही नीति थी। सबसे पहले तो उन्होंने आईसीएस की परीक्षा को कुछ इस तरह से बनाया था कि जो भारतीय हैं वो उसको उत्तीर्ण न कर सके, वहां तक वो पहुंच ही न सके। मतलब लंदन जाके पेपर देना पड़ता था, सारा कुछ जो है अंग्रेजी में होता था, भारत का कुछ भी नहीं होता था उसमें। तो ये समस्या थी। कोई अगर पास कर ले, उस परीक्षा को उत्तीर्ण कर ले, तो उसके बाद जो चयन प्रक्रिया होती थी ना, वो भी बड़ा जटिल होता था, उसमें भी काफी सारे लोगों को बाहर कर दिया जाता था। जैसे कि अरविंद घोष, अरविंद घोष जो कि एक उग्र विचार वाले नेता थे, तो अरविंद घोष उन्होंने भी ना आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। लेकिन अरविंद घोष के साथ क्या हुआ जानते हैं आप लोग? अरविंद घोष ने जब परीक्षा उत्तीर्ण की, उसके बाद जो चयन प्रक्रिया थी, तो उनको घुड़सवारी का परीक्षा देना था, लेकिन उनको जो है घोड़ा चलाना नहीं आता था, घुड़सवारी उनको नहीं आती थी। और ये एक मामूली सी बात थी, छोटी सी बात थी, और इसी के लिए उनको जो है इतने बड़े परीक्षा को उत्तीर्ण करने के बावजूद भी उनका चयन नहीं हो सका। क्यों? क्योंकि वो बोला गया कि आपको घोड़ा चलाना नहीं आता है, घुड़सवारी नहीं आती है, आप अपने क्षेत्र का दौरा करेंगे कैसे जाएंगे। मतलब आज के समय में मान लो कोई कलेक्टर का एग्जाम देता है, आईएएस का एग्जाम देता है, टॉप कर लेता है, उसके बाद उसको बोला जाए कि भाई तुम ड्राइवरी नहीं जानते हो, गाड़ी चलाना नहीं जानते हो, तुमको हम नहीं रखेंगे, इस टाइप से। मतलब भाई घुड़सवारी भाई वो तो कुछ ही दिनों में सीखा जा सकता है ना। तो वैसी छोटी छोटी चीजों के लिए भी जो है चयन से बाहर कर दिया जाता था। तो यहां पर सुरेंद्रनाथ बनर्जी को बर्खास्त कर दिया जाता है। लेकिन अब जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी चूंकि वो कुछ वर्ष अंग्रेजों के साथ काम कर चुके थे, तो उनकी नीतियों को वो समझ चुके थे, तो अब वो जो है राष्ट्र हित में काम करना शुरू कर देते हैं। इसी बीच ये क्या करते हैं, 18 एक संगठन बनाते हैं 26 जुलाई 1876 को। 26 जुलाई 1876 में एक संगठन स्थापित करते हैं। और इस संगठन का उद्देश्य क्या था? भारतीयों के सार्वजनिक, राजनैतिक, आर्थिक हितों की और जो समस्याएं हैं उनका समाधान करना और भारतीयों को राजनैतिक रूप से जागृत करना इस संगठन का उद्देश्य था। इस संगठन का नाम था इंडियन एसोसिएशन। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये काफी बार पूछा गया है कि इंडियन एसोसिएशन किसके द्वारा स्थापित किया गया था, तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। कब किया था? तो 1876 में। और ये आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण किए थे। सबसे पहले किसने किया था? सत्येंद्रनाथ टैगोर। और अभी मैंने बताया अपने जो अरविंद घोष, घुड़सवारी नहीं आती थी, इसीलिए उनको जो है चयन से बाहर कर दिया गया। देखो सब चीज पूछा गया है, जो मैं जो भी पढ़ाता हूं ना सब इंपॉर्टेंट है, सब चीज आप लोग नोट करके रखिएगा। तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना होती है सन 1876 में, उद्देश्य मैंने बता दिया। अब इस एसोसिएशन की स्थापना हुई, इसके बाद क्या होता है, इसी वर्ष 1876 में भारत का वायसराय बनकर के आता है Lord Lytton. Lord Lytton, Lord Lytton बड़ा कुख्यात हुआ था, काफी सारे इसने उल जुलूल कानून लागू किए थे ना। तो लिटन ने क्या किया था, एक तो इसके समय में भयंकर अकाल पड़ा था, दिल्ली में दरबार लगा के बैठा था, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लाया, शस्त्र अधिनियम लाया। इसके अलावा इसने एक और काम किया, देखिएगा, इस जमाने में जब अपने सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सत्येंद्रनाथ टैगोर, इन लोगों ने जब आईसीएस की परीक्षा दी ना, उस समय आईसीएस की परीक्षा में बैठने की जो आयु थी 21 वर्ष, अधिकतम 21 वर्ष से ऊपर का बंदा जो है उस परीक्षा को नहीं दे सकता। तो इस समय क्या थी भाई, 21 वर्ष आयु थी। तो इन्होंने जो है 21 वर्ष वाला जो मापदंड था उसके हिसाब से इन्होंने परीक्षा दी थी। तो लिटन ने क्या किया, ये बिल्कुल नहीं चाहता था कि भारतीय लोग जो है आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण करें और बड़े-बड़े पद प्राप्त करें, ये लिटन बिल्कुल नहीं चाहता था। इसने क्या किया, ये जो 21 वर्ष था आईसीएस की परीक्षा में बैठने का, इसको इसने कम कर दिया। कितना कर दिया, 19 वर्ष। लो, मतलब कि अब 19 वर्ष काफी कम आयु होती है ना, तो 19 वर्ष से कम आयु के जो लोग हैं वो इस परीक्षा में बैठ सकते हैं। मतलब देखो, जो लंदन में रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए कोई समस्या नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और वहां तो भाई बड़ा घोटाला भी होता रहा होगा, वहां पर सब अपने ही लोग हैं इंग्लैंड में, तो वो लोग अपना सब कुछ कर लेते रहे होंगे। और जो भारत से जाता रहा होगा पेपर देने के लिए, उसके लिए बड़ा टफ होता रहा होगा। तो अब जो है इसने क्या किया, 21 वर्ष से घटा करके 19 वर्ष कर दिया। तो यहां पर जो सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं, इनका दिमाग घूम गया। भाई ये खुद आईसीएस रह चुके हैं, ये परीक्षा दे चुके हैं, तो वो जानते हैं, इसका महत्व जानते हैं कि अगर भारतीय बड़ी संख्या में आईसीएस की परीक्षा उत्तीर्ण करके ब्रिटिश भारत में बड़े-बड़े पद को प्राप्त करें तो वो लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये इसका महत्व जानते थे। तो ये क्या करते हैं, इसके लिए आंदोलन शुरू कर देते कि भाई इसको तुम वापस लो। और ये बोला जाता है कि जो आई आईसीएस की परीक्षा में बैठने की अधिकतम आयु को सीधा 23 वर्ष किया जाए, ये ये बोलते हैं। और इसके खिलाफ व्यापक आंदोलन शुरू कर देते हैं। और उस समय का जो युवा वर्ग था, जो उस समय पढ़ाई वगैरह कर रहे थे और दूसरे शिक्षित लोग, वो सब जो है यहां पर सुरेंद्रनाथ बनर्जी का समर्थन करते हैं, इनका साथ देते हैं इस के विरुद्ध जो व्यापक आंदोलन चलाया गया था। तो ये भी आपसे पूछा जाता है कि आईसीएस में जो उम्र वाला जो मामला हुआ था, मतलब 21 से 19 वर्ष, तो इसके विरुद्ध किसने व्यापक आंदोलन चलाया था? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इसके विरुद्ध व्यापक आंदोलन चलाया था, जन आंदोलन, और वो काफी बड़ा आंदोलन सिद्ध हुआ था। ध्यान रखना, आ, मतलब अच्छा खासा उस जमाने में उस टाइप का आंदोलन नहीं हुआ था। इसके बाद देखिएगा इनका जो इंडियन एसोसिएशन था ना, थोड़ा सा मैं इंडियन एसोसिएशन के बारे में बता दूं, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व स्थापित सबसे महत्वपूर्ण संगठन था। और जो अपने सत्येंद्रनाथ बनर्जी थे वो चाहते थे कि यह इंडियन एसोसिएशन राष्ट्रीय स्तर का संगठन बन जाए, जैसे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस था ना, हालांकि उस समय ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नहीं आया था, लेकिन सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इंडियन एसोसिएशन को राष्ट्रीय स्तर पर प्रसारित करने का प्रयास किया था। और इसके लिए इन्होंने जो है अठारह सौ तिरासी में, अठारह में, इसके बाद अठारह में प्रयास भी किया था। इसको जो है राष्ट्रीय स्तर का पार्ट संगठन बनाने के लिए, मतलब इसमें वो जो है लोगों को जोड़ना चाहते थे। अब देखिएगा, हम लोग बात करते हैं Surendranath Banerjee और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इनके बीच जो है क्या संबंध था। तो देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना हुई थी 28 दिसंबर अठारह को। तो इस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक Surendranath Banerjee भी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो जब स्थापना हुआ ना, तो उस समय जो अभिभाषण होता था, मतलब कि स्थापना के समय जो भाषण, जो प्रस्ताव रखा गया, तो उसका जो प्रतिवेदन है, सारा कुछ जो तैयार हुआ प्रस्ताव, तो उसमें इनकी भूमिका महत्वपूर्ण थी, ये आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में भी इनका महत्वपूर्ण योगदान था। ए ओ ह्यूम, उनको सारा श्रेय जाता है, लेकिन वे अकेले तो कुछ नहीं कर सकते थे ना, तो इनका महत्वपूर्ण योगदान था। दादा भाई नौरोजी थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, तो ये जो है संस्थापक सदस्यों में इनका भी महत्वपूर्ण योगदान था। कभी भी आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में कौन कौन से महत्वपूर्ण नेता थे, तो उनमें इनका भी नाम आता है। लेकिन लेकिन यहां पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि भले Surendranath Banerjee भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक थे, जो भी प्रस्ताव है, जो कांग्रेस की स्थापना किस तरह से होना है, किस तरह से वो कार्य करेगा, क्या होगा, वो सारा कुछ खाका बनाने में इनका काफी रोल रहा। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ 28 दिसंबर अठारह को बंबई में, बंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में, वहां ये प्रथम अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे। कारण कारण था कि अठारह में इंडियन एसोसिएशन का अधिवेशन कलकत्ता में होना था, तो वो वहां बिजी थे, वहां पर व्यस्त थे। ये जो है Surendranath Banerjee यहां पर व्यस्त थे। क्यों? क्योंकि ये जो संस्था थी, ये जो संगठन थी इंडियन एसोसिएशन, ये इनकी खुद की थी। हालांकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रति भी इनका जो है काफी झुकाव था, वो दोनों में से किसी को छोड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ अच्छे अच्छे नेता थे, दादा भाई नौरोजी थे, ए ओ ह्यूम थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, उनका जरूरत जो है यहां पर था। तो ये कलकत्ता में होते हैं अठारह जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो इस कारण ये जो है कांग्रेस के अधिवेशन में सम्मिलित नहीं हो पाते हैं। अब देखिएगा, जैसे ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है तो उसके बाद ये जो इंडियन एसोसिएशन है ये दुर्बल होना शुरू हो जाता है, कमजोर होना शुरू हो जाता है, क्योंकि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है वो लगातार लोकप्रिय होना शुरू हो जाता है। इसके बाद अठारह में इंडियन एसोसिएशन का विलय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हो जाता है, मतलब कि इसको जो है कांग्रेस में मिला दिया जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा इंडियन एसोसिएशन का विलय कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हुआ, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अच्छा, ये जो अपने Surendranath Banerjee हैं, इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो अधिवेशनों की अध्यक्षता की थी, तो आपसे ये भी पूछा जाएगा। एक याद रखना है आप लोगों को, पूना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पूना अधिवेशन कब हुआ था भाई? अठारह सौ पंचानबे में। अठारह सौ पंचानबे का पूना अधिवेशन और उसके बाद अहमदाबाद, अहमदाबाद यहां पर अधिवेशन हुआ था 1902 में। तो ये दो अधिवेशन, पूना अधिवेशन अठारह सौ पंचानबे, अहमदाबाद अधिवेशन 1902। तो इन दोनों अधिवेशनों में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। इनके द्वारा एक समाचार पत्र, एक पत्रिका प्रकाशित की जाती थी जो कि दैनिक पत्रिका थी, बंगाली नाम से प्रकाशित होती थी, बंगाली। हम लोग जब स्वदेशी आंदोलन पढ़ रहे थे तो उस समय इस बंगाली पत्रिका का नाम भी आया था जो कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा निकाली जाती थी और ये दैनिक पत्रिका थी, रोज प्रकाशित होती थी। तो ये तमाम चीजें आप लोग ध्यान रखिएगा। मैं इसको क्लीन करता हूं, आगे और भी कुछ है अपने सुरेंद्रनाथ बनर्जी के विषय में जानने के लिए। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो कि एक उदारवादी नेता थे, और अब हम लोग देखेंगे कि जब कर्जन भारत का वायसराय बना, बंगाल विभाजन हुआ, तो उस समय सुरेंद्रनाथ बनर्जी की क्या भूमिका रही। देखो, जो कर्जन था उसने जो है अपने समय में, अपने कार्यकाल में काफी कुछ ऐसे कार्य किए जिस कारण से ब्रिटिश सरकार का भारतीयों ने काफी विरोध किया। तो कर्जन जिसका कार्यकाल था 1899 से 1905, तो देखिएगा अठारह में, सॉरी 1899 में, मैं सारा कुछ पढ़ा चुका हूं पहले। 1899 में लॉर्ड कर्जन ने क्या किया, कलकत्ता निगम अधिनियम पारित किया। कलकत्ता निगम अधिनियम पारित किया, जिससे क्या हुआ कि जो कलकत्ता निगम है वहां पर मनोनीत सदस्यों की संख्या बढ़ गई और जो चुने हुए सदस्य हैं उनकी संख्या कम हो गई। तो इस चीज का जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में पुरजोर विरोध किया गया, कलकत्ता निगम अधिनियम। इसके बाद देखिएगा विश्वविद्यालय अधिनियम, विश्वविद्यालय अधिनियम जिसके तहत विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों में सरकारी नियंत्रण को बढ़ा दिया गया, उसका भी सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने बहुत ज्यादा विरोध किया। इसके बाद देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट बंगाल विभाजन, जिसको हम लोग बंग भंग के नाम से भी जानते हैं। यहां लिखते हैं हम बंग भंग, बंग भंग। तो जैसे ही 16 अक्टूबर 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हुआ था ना, वैसे इससे पहले से ये सक्रिय थे। जैसे ही 1903 में यह घोषणा हुआ कि बंगाल का विभाजन होना है, तो वैसे ही सुरेंद्रनाथ बनर्जी और इनके एक सहयोगी कृष्ण कुमार मित्र, तो ये लोग जो है एक्टिव हो गए। और जब बंगाल का विभाजन हुआ तो फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी, कृष्ण कुमार मित्र, इन्होंने जो है स्वदेशी आंदोलन चलाया और इन्होंने स्वदेशी का व्रत धारण करने को प्रेरित किया लोगों को कि स्वदेशी अपनाओ, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करो। तो ये जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी की देन थी। चूंकि सुरेंद्रनाथ बनर्जी एक उदारवादी नेता थे, तो ये जो है उग्र तरीकों को अपनाने से बचते थे। भले ही ये स्वदेशी अपनाना, विदेशी वस्त्रों का त्याग करना, इसको मानते थे, लेकिन जो उग्र आंदोलन जैसे कि मान लो हड़ताल करना, रैली करना, धरना देना, तोड़फोड़ करना, इन सब चीजों का विरोध करते थे Surendranath Banerjee. मतलब शांतिपूर्ण तरीके से काम करिए, इस पर इनका विश्वास था। तो बंगाल विभाजन के विरुद्ध जो आंदोलन चलाया गया, स्वदेशी आंदोलन, उसके अग्रणी नेता थे Surendranath Banerjee. आपसे पूछा जाएगा कि स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, तो उस समय बाल गंगाधर तिलक, वो भी काफी लोकप्रिय नेता थे और उन्होंने भी अच्छे से नेतृत्व किया था। लेकिन इन्हीं का नाम आपको लगाना है, स्वदेशी आंदोलन में नेतृत्व करने वाले नेता के रूप में Surendranath Banerjee को ही आपको टिक करना है। तो ये हुआ। इसके बाद देखिएगा 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सूरत में होता है और सूरत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दो दलों में बंट जाता है, नरम दल और गरम दल, जिसको उदारवादी और उग्रवादी के नाम से भी जाना जाता है। पिछले वीडियोज में हम लोगों ने इन सब चीजों पर चर्चा की हुई है और आगे भी थोड़ा बहुत करेंगे। तो जब सूरत अधिवेशन हुआ तो उस समय Surendranath Banerjee नरम दल के नेता थे। भाई ये शुरू से ही उदारवादी नेता थे, तो ये जो है उस समय उदारवादी अथवा नरम दल के अग्रणी नेताओं में से एक थे। तो सूरत अधिवेशन हुआ। इसके बाद देखिएगा आगे चल करके जब सन 1909 में सन 1909 में मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम आया। 1909 में मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम ये आया, तो इस चीज का ना Surendranath Banerjee ने ब्रिटिश सरकार के प्रति कृतज्ञता व्यक्त किया, मतलब कि एक तरह से ब्रिटिश सरकार को thanks बोला, कृतज्ञता प्रकट किया, क्योंकि जो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम में कुछ ऐसी व्यवस्थाएं की गई थी जिसकी मांग उदारवादी नेता काफी समय से कर रहे थे। क्या मांग कर रहे थे कि भाई जो केंद्रीय विधान परिषद है, प्रांतीय विधान परिषद है, उसमें निर्वाचित सदस्यों की संख्या में वृद्धि किया जाए, निर्वाचित सदस्यों की संख्या को बढ़ाया जाए और उन सदस्यों को पहले से अधिक अधिकार दिया जाए। तो इस अधिनियम में ये सारी चीजें हुई थी, इसी कारण से उदारवादी नेता जो हैं इस मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम का समर्थन करते हैं और Surendranath Banerjee ने भी इस चीज का समर्थन किया। 1909 में जो मार्ले मिंटो अधिनियम आया था। इसके बाद देखिएगा आगे और भी बहुत कुछ है Surendranath Banerjee से रिलेटेड जो कि आपको परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। तो देखिएगा अब हम लोग देखते हैं आगे 1913 में 1913 में इनको जो है बंगाल लेजिस्लेटिव काउंसिल और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का सदस्य बनाया जाता है। कब? 1913 में। यह भी काफी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। 1913 बंगाल लेजिस्लेटिव, मतलब बंगाल का जो विधान परिषद है ना, लेजिस्लेटिव, बंगाल लेजिस्लेटिव काउंसिल, हिंदी में क्या बोलेंगे इसको, बंगाल विधान परिषद। उसके बाद अथ, और imperial, imperial legislative, legislative council का इनको सदस्य बनाया गया। तो आपसे पूछा जाएगा, ये आप ध्यान रखेंगे, तो ये 1913 में हुआ था। बंगाल लेजिस्लेटिव काउंसिल और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल का इनको सदस्य बनाया गया। किनको भाई? सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। इसके बाद देखिएगा, जब महात्मा गांधी का भारत में आगमन होता है और राष्ट्रीय आंदोलन और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बागडोर महात्मा गांधी अपने हाथों में ले लेते हैं, उसके बाद जो महात्मा गांधी ने जो आंदोलन शुरू किया था, मतलब कि महात्मा गांधी द्वारा जितने भी आंदोलन शुरू किए गए थे, चाहे वो 1919 में जो घटनाएं घटित हो रही थी, जैसे कि जालियांवाला बाग हत्याकांड हो या फिर उसके बाद जो असहयोग आंदोलन हो, तो इन सब चीजों का Surendranath Banerjee ने समर्थन नहीं किया था। ध्यान रखना, गांधी जी के द्वारा जो भी आंदोलन शुरू किए गए थे जब तक ये जीवित थे, तो इन्होंने जो है गांधी जी द्वारा प्रणीत आंदोलनों का बिल्कुल भी समर्थन नहीं किया था। आपसे पूछा जाएगा कि किस नेता ने महात्मा गांधी जी द्वारा चलाए गए आंदोलनों का समर्थन नहीं किया, तो Surendranath Banerjee. और भी नेता थे, जैसे कि अपने जो एनी बेसेंट, उन्होंने भी समर्थन नहीं किया था। मदन मोहन मालवीय जी भी थे जिन्होंने समर्थन नहीं किया था। तो कुछ थे जिन्होंने गांधी जी के कार्यों को समर्थन नहीं दिया, उनमें से एक Surendranath Banerjee भी थे। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके बाद देखिएगा 1921 में अंग्रेज सरकार ने इनको सर की उपाधि दी। कब? 1921 में। 1921, उस समय जो है भारतीयों को सर की उपाधि दी जाती थी अंग्रेजों के द्वारा। 1921 में सर की उपाधि दी गई ब्रिटिश सरकार के द्वारा। इसके बाद 1921 से 1923 तक बंगाल सरकार में ये मंत्री के पद पर रहे। बंगाल सरकार में 1921 से 1923 तक ये मंत्री के पद पर रहे। 1921 से बाईस, सॉरी तेईस तक मंत्री के रूप में रहे। कहां पर? बंगाल सरकार में। इसके बाद 1925 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये थे भाई Surendranath Banerjee. तो इनके संबंध में काफी कुछ पूछा जाता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये जो श्रृंखला है ना, मतलब कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए तमाम नेता, चाहे कोई भी हो, हम लोगों ने मंगल पांडे जी को भी देखा, उसके बाद जो राजा राममोहन राय जी हैं भाई, उनको तो पढ़ना बनता ही बनता है।
और भी काफी सारे लोगों को अभी तक हम लोगों ने पढ़ा है। दादा भाई नौरोजी, उनको भी हम लोगों ने डिटेल में देखा। अब सुरेंद्रनाथ बनर्जी को इस वीडियो में देखा। आने वाले वीडियोस में और भी जितने नेता हैं, बाकी हमको तो महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, इनको तो पढ़ना ही पढ़ना है। लेकिन इस तरह के जो दूसरे जो नेता थे जिनके विषय में अधिकतर पढ़ाया नहीं जाता है, हम उनको भी देखेंगे, क्योंकि इनसे संबंधित प्रश्न भी अक्सर पूछा जाता है और आप लोगों को इनको भी जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज का जो वीडियो है, क्लास है, यहीं पर समाप्त होता है। आज के लेक्चर से संबंधित कोई भी डाउट हो, कोई भी संशय हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।